ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के J अक्षर से शुरू होता है तो इस नाम के लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके साल 2022 का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें।
मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम J अक्षर से शुरू होता है तो उन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके आर्थिक जीवन के बारे में। मित्रों, साल 2022 में पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय ठीक रहेगा, क्योंकि आने वाले समय में यानी कि साल 2022 में गुरु बृहस्पति का प्रभाव आपके कुंडली के दूसरे घर में पड़ेगा, जिसके कारण आने वाले समय में आपको पैसे कमाने का मौका एवं पैसे बचाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आप अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत करने के लिए कोई ज़मीन जायदाद खरीद सकते हैं। इसके अलावा आने वाले समय में आपके घर परिवार में कोई मांगलिक कार्य होगा, कोई शुभ कार्य होगा, जिस कार्य में आपका पैसा बहुत ज़्यादा खर्च होगा एवं कुछ समय के लिए पैसों की परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा, लेकिन धीरे-धीरे उस हालात से बाहर निकलने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा।
मित्रों, साल 2022 में जनवरी, फरवरी एवं मार्च के महीने में आपको पैसे कमाने का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा। साल 2022 के इन तीन महीनों में आपको पैसे कमाने के लिए नए नए स्रोत मिलेंगे, नए नए रास्ते मिलेंगे। मित्रों, आने वाले समय में आप में से कुछ जातक, कुछ दर्शक कोई महंगी वस्तु खरीद सकते हैं। इसके अलावा आने वाले समय में आप में से कुछ जातक कार, घर या जमीन के ऊपर में अपने पैसे का निवेश बहुत ज़्यादा करेंगे। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण सामान्य होगा। मित्रों, साल 2022 के शुरुआत में गुरु बृहस्पति के दूसरे भाव में होने के कारण आपके घर में, आपके परिवार में किसी नए मेंबर का आगमन हो सकता है। वैसे मित्रों, आने वाले समय में आपके घर के लोगों के बीच में प्यार बहुत ज़्यादा बढ़ेगा एवं आने वाले समय में कुछ समय के लिए आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। लेकिन मार्च के महीने के बाद में राहु की दृष्टि आपकी राशि के चौथे घर में होगी एवं राहु के चौथे घर में होने के कारण आपके घर का माहौल बहुत ज़्यादा खराब होगा एवं इस अवधि में आपके माता-पिता के सेहत में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले समय में आपका वैवाहिक जीवन एवं आपका प्रेम जीवन कैसा होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके वैवाहिक जीवन में एवं आपके प्रेम जीवन में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। आने वाले समय में आपको इन मामलों में संभल कर रहने की आवश्यकता है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आपको अपने विचार, अपने वाणी एवं अपने व्यवहार पर बहुत ज़्यादा काबू करना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपका दाम्पत्य जीवन, आपका वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा।
मित्रों, आने वाले समय में आपके पारिवारिक मुद्दे के कारण आपके वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानी होगी, लेकिन इस परेशानी को ख़त्म करने के लिए आपको आपस में बैठकर बात करना चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों पर यदि आप ध्यान नहीं देते हैं तो आपका वैवाहिक जीवन एवं आपका प्रेम जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको शनिवार के दिन काले रंग की वस्तुओं का दान करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, शनिवार के दिन यदि आप काले रंग की वस्तुओं का दान करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर होगा एवं साल 2022 में आपके जीवन में कोई भी परेशानी नहीं होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।